नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 6 मार्च, दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। होलिका दहन के लिए PHQ की गाइडलाइन। अड़सठवीं BPSC प्रीलिम्स में शामिल हुए अभ्यर्थी, यहां देखिए फाइनल आंसर की। Bihar Association सचिव ने Tamil Nadu मामले को लेकर कही यह बात। 31 मार्च से पहले निपटा ली ये पांच जरूरी काम। महिला प्रीमियर लीग में दिल्ली ने आरसीबी को 60 रनों से दी मात। अब चलिए बढ़ते हैं bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Sports Authority of India में एक सौ बावन पदों पर नौकरी। Sports Authority of India के द्वारा एक सौ बावन पदों पर नौकरी के लिए रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसके लिए अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो कैंडिडेट को खेल में द्रोणाचार्य पुरस्कृत या ओलंपिक से संबंधित खेलों में भाग लिया होना चाहिए। इसके अलावा खेल में कोचिंग का डिप्लोमा या संबंधित खेल में एक, दो, तीन या पाँच साल का अनुभव होना अनिवार्य है। इसके लिए अप्लाई करने की अंतिम तारीख 31 मार्च 2023 तक है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार इसमें आवेदन करने के लिए Sports Authority of India के आधिकारिक website sportsauthorityofindia.nic.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। होलिका दहन के लिए PHQ की गाइडलाइन। Bihar पुलिस मुख्यालय की ओर से होलिका दहन को लेकर गाइडलाइन जारी किया गया है। बता दें कि जारी किए गए गाइडलाइन के अनुसार उन स्थानों पर होलिका दहन का आयोजन करने को मना किया गया है जो संवेदनशील और विवादित स्थल है। इसके साथ ही सार्वजनिक रूप से होली के पर्व पर लोगों को अश्लील गाने बजाने को मना किया गया है। इसके अलावा पुलिस मुख्यालय की ओर से जारी गाइडलाइन में लोगों से यह भी अपील की गई है कि वह महिलाओं के साथ छेड़खानी न करें या जबरदस्ती उन्हें रंग न लगाए। वहीं इस बार होली को लेकर पुलिस मुख्यालय की ओर से शराब माफियाओं को लेकर बॉर्डर पर विशेष चौकसी रखी जाएगी। इसके साथ ही 24 घंटे फायर ब्रिगेड के वाहन को तैनात किया जाएगा ताकि जरूरत पड़ने पर उसका इस्तेमाल किया जा सके। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Neha Dubey के बारे में। Neha Dubey को उनके स्टेज नाम नेहा सरगम से भी जाना जाता है। यह एक भारतीय अभिनेत्री और गायिका है। नेहा सरगम एक भारतीय अभिनेत्री है। नेहा का जन्म और अब भी patna में नेहा का जन्म patna में हुआ था। वह patna वुमेन्स कॉलेज से स्नातक हैं। नेहा 2009 में इंडियन आइडल 4 में नजर आई थी। वह चांद छुपा बादल में और ये रिश्ता क्या कहलाता है के कलाकारों के साथ साथ रामायण 2012 टीवी श्रृंखला में सीता के रूप में दिखाई देती हैं। वह वर्तमान में परमावतार वह वर्तमान में परमावतार श्री कृष्ण में लक्ष्मी के रूप में अभिनय कर रही हैं। उन्होंने धारावाहिक को पुनर्विवाह और डोली अरमानों की इस प्यार को क्या नाम दूं, एक बार फिर और ये है आशिकी में भी काम किया है। 2020 में उन्होंने मिर्जापुर सीजन 2 में सलोनी त्यागी की भूमिका निभाई है। अड़सठवीं BPSC प्रीलिम्स में शामिल हुए अभ्यर्थी यहां देखे फाइनल आंसर की। वैसे अभ्यर्थी जो BPSC के अड़सठवीं प्रीलिम्स परीक्षा में शामिल हुए थे उनके लिए जरूरी खबर है। दरअसल 12 फरवरी 2023 को दो शिफ्ट में BPSC के अड़सठवीं परीक्षा का प्रीलिम्स आयोजित किया गया था और उसके बाद इस परीक्षा का प्रोविजनल आंसर उसी हफ्ते 18 फरवरी को जारी हुआ था, जिसमें अभ्यर्थियों को आपत्ति दर्ज करवाने का समय दिया गया था। फाइनल आंसर की को प्राप्त आपत्तियों के निपटारे के बाद आयोग द्वारा जारी कर दिया गया है। वैसे अभ्यर्थी जो परीक्षा में शामिल हुए थे वे BPSC अड़सठवीं फाइनल आंसर की 2023 इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक करके डाउनलोड कर सकते हैं। इसके official website bpsc.bih.nic.in है। फाइनल आंसर की से संतु असंतुष्ट पैच फाइनल आंसर की से असंतुष्ट अभ्यर्थी BPSC pat dash B I H at the rate N I C dot in पर दोबारा अपनी आपत्ति सात मार्च तक साक्ष्य के साथ दर्ज करवा सकते हैं। Bihar Association सचिव ने तमिलनाडु मामले को लेकर कही यह बात। तमिलनाडु सरकार के वरिष्ठ अधिकारियों से मिलने के बाद बिहार सरकार की टीम द्वारा कही गई है। उनके द्वारा बताया गया है कि बिहार सरकार उनके साथ है। इस बात का आश्वासन वे प्रवासी मजदूरों को देने आए हैं। तमिलनाडु सरकार द्वारा पूरे समर्थन मिलने के बाद भी टीम द्वारा कही गई है। Bihar Association के सचिव मुकेश द्वारा तमिलनाडु में कहा गया है कि उन्होंने कथित हमलों के मामले का पता लगाने की कोशिश की है, लेकिन इस मामले में उन्हें कोई सच्चाई नहीं मिली। बिहार से आई टीम को भी उन्होंने जानकारी देने की बात कही। उन्होंने बताया कि उनके पास प्रतिदिन डेढ़ सौ से दो सौ कॉल आ रहे हैं। कॉल आने के बाद मौके पर ही मामले का आकलन करते हैं, उसके बाद तथ्यों का पता लगाते हैं। हमें कॉल आने के तुरंत बाद पुलिस को कॉल नहीं कर सकते जब तक वास्तविकता की जाँच न कर ले। उन्होंने यह भी बताया कि अब तक वे दस से पंद्रह जगहों का दौरा कर चुके हैं, लेकिन अब तक मामले में किसी प्रकार की सच्चाई नहीं मिली है। उनके द्वारा बिहार सरकार से यह आग्रह किया गया है कि ऐसी किसी भी खबर को प्रसारित नहीं किया जाए जब तक उस खबर की प्रामाणिकता का पता न लगे। बिहार में बने हर्बल रंग से अमेरिका में खेली जाएगी होली। अमेरिका और भारत की सरकार की ओर से गया में स्थित महाबोधि और विष्णुपद मंदिर में अर्पित की गई फूलों से हर्बल गुलाल बनाने का कार्य शुरू किया गया है। बता दें कि इन मंदिरों में अर्पित की जाने वाली फूलों से हर्बल गुलाल बनाकर दिल्ली स्थित अमेरिका एम्बेसी के माध्यम से अमेरिका भेजा जा रहा है, जहां इस गुलाल का उपयोग अमेरिका में रहने वाले भारतीय मूल के निवासियों के द्वारा होली खेलकर की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हर्बल गुलाल के उपयोग से शरीर पर रंगों का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। वहीं बताया यह भी जा रहा है कि अमेरिका और भारत के बीच हुए इस समझौते से दूरगामी असर हो सकता है। मालूम हो कि इन हर्बल गुलालों का निर्माण गया जिले के जंगल वाले इलाके में रहने वाली महिलाओं के द्वारा किया जा रहा है, जिन्हें गुलाल बनाने को लेकर प्रशिक्षण भी दिया गया है। इकतीस मार्च से पहले निपटा ले ये पांच जरूरी काम। कंपनियों के बैलेंस शीट और आय विवरण को एक साल की अवधि में दुनिया भर के संगठनों द्वारा तैयार किया जाता है, जिसे हम वित्तीय वर्ष के नाम से जानते हैं। हमारे देश का वित्तीय वर्ष एक अप्रैल से शुरू होकर इकतीस मार्च को समाप्त हो जाता है। अपने जरूरी कामों के निपटारे के लिए इकतीस मार्च एक महत्वपूर्ण तारीख है, इसलिए इस तारीख से पहले आप अपने पैन कार्ड को आधार से लिंक जरूर करवा लें। जिन्होंने पैन कार्ड को आधार से लिंक नहीं करवाया है, उनके पैन कार्ड इकतीस मार्च के बाद निष्क्रिय हो जाएंगे। इसके अलावा बैंक के साथ केवाईसी अपडेट करना, एडवांस टैक्स फाइलिंग, टैक्स बचाने के लिए निवेश करना और लंबित पड़े कर का भुगतान करना ना भूले। बिहार के उन्नीस हजार छह सौ इकतालीस विद्यालय हुए अपग्रेड। बेसिक शिक्षा पर बिहार सरकार की हालिया सर्वे रिपोर्ट के अनुसार समग्र शिक्षा कार्यक्रम के तहत राज्य में शत प्रतिशत बच्चों को प्राथमिक शिक्षा मुहैया कराने की दिशा में राज्य सरकार अपने लक्ष्य के करीब पहुंच चुका है। बता दें कि अब प्रदेश में निन्यानवे दशमलव एक नौ प्रतिशत गांव टोली की पहुंच तक मिडिल स्कूल हो गया है। हालांकि अब तक सर्वे को सार्वजनिक नहीं किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रिपोर्ट के मुताबिक राज्य में इक्कीस हजार दो सौ इक्यानवे नए प्राथमिक विद्यालयों को खोला गया है, जिनमें से उन्नीस हजार छह सौ इकतालीस प्राथमिक विद्यालयों को मिडिल स्कूल में अपग्रेड कर दिया गया है। बता दें कि रिपोर्ट के अनुसार राज्य में पंद्रह हजार नौ सौ इकतालीस प्रारंभिक विद्यालयों के लिए नए भवनों का निर्माण किया जा चुका है। Bihar दिवस के अवसर पर सिनेमा हॉल में मुफ्त में देख पाएंगे चुनिंदा फिल्में। इस साल बड़े ही धूमधाम से Bihar दिवस समारोह 2023 की शुरुआत की जा रही है। Bihar दिवस के मौके पर विभिन्न तरीके से आयोजन आयोजित किए जाएंगे। मुख्यालय से लेकर जिला स्तर तक इसकी तैयारी की जा रही है। तीन दिनों तक भव्य कार्यक्रम का आयोजन हर साल की तरह इस बार भी patna के गांधी मैदान में किया जाएगा। लोगों को बेल्ट्रॉन के माध्यम से कार्यक्रम के दौरान मुफ्त वाईफाई की सुविधा भी दी जाएगी। पहले आओ पहले पाओ के आधार पर फिल्म के टिकट दिए जाएंगे और सिनेमा घरों में कुछ चुनिंदा फिल्में भी दिखाई जाएंगी। बिहारी पर्यटन में आज हम बात करेंगे ध्रुव उद्यान purnea के बारे में। purnea जिले का एक मुख्य पर्यटन स्थल ध्रुव उद्यान है, जहां पर बहुत सारे झूले हैं और जहां पर चारों ओर हरियाली देखने के लिए मिलती है। साथ ही यहां एक बहुत सुंदर तालाब भी देखने के लिए मिलता है। पार्क प्राकृतिक सौंदर्यता से परिपूर्ण है। यहाँ शहर के ही नहीं बल्कि दूर दूर से लोग पार्क का आनंद लेने आते हैं। पार्क के अंदर खूबसूरत फूल के बगीचे और चिड़ियों की चहचहाट पार्क की खूबसूरती को और निखार देता है। पार्क के अंदर फूल से लेकर तरह तरह के पौधे लगाए गए हैं। यह खूबसूरत पार्क नौ एकड़ में फैला हुआ है। पार्क के अंदर आप प्राकृतिक सौंदर्यता से आनंद लेने के अलावा एक्सरसाइज भी कर सकते हैं। इसके लिए सभी तरह के उपकरण लगाए गए हैं। डॉक्टर संजय कुमार के रहस्यमयी तरीके से लापता मामले में नहीं मिला कोई सुराग। डॉक्टर संजय कुमार, जो कि nalanda मेडिकल कॉलेज के फार्माकोलॉजी विभाग के अध्यक्ष सह परीक्षा नियंत्रक है, वे बुधवार शाम से ही रहस्यमयी तरीकों से लापता हो गए थे। पुलिस द्वारा उन्हें ढूंढने में पूरी ताकत झोंक दी गई, लेकिन patna पुलिस को अभी तक कोई भी सुराग हाथ नहीं लगा है। डॉक्टर संजय कुमार के उजले रंग की वरना कार गांधी सेतु पर काम कर रही कंपनी के सीसीटीवी कैमरे के फुटेज में देखी गई थी। वे इस फुटेज में अपनी कार को खड़ी करके कुछ दूर तक पैदल चलते नजर आए थे, लेकिन फिर वो कैमरे की रेंज से बाहर चले गए। इस मामले में किसी भी निष्कर्ष तक पुलिस अभी नहीं पहुंच पाई है। राज्य आपदा प्रतिक्रिया बल द्वारा भी शनिवार के दिन गंगा में उनकी तलाशी की गई, लेकिन अब तक किसी प्रकार की सफलता हाथ नहीं लगी है। 6 मार्च यानी आज nalanda में होगा रोजगार मेले का आयोजन। वैसे युवा जो शिक्षित होने के बाद भी बेरोजगार है, उनके लिए एक सुनहरा मौका है। एक को संयुक्त श्रम भवन प्रखंड परिसर बिहार शरीफ में होने जा रहा है। यह रोजगार मेला जिला नियोजन पदाधिकारी nalanda से प्राप्त सूचना के अनुसार श्रम संसाधन विभाग के तत्वावधान में जिला नियोजनालय nalanda द्वारा आयोजित हो रहा है। इस जॉब कैंप में कई ऐसी कंपनियां हैं जो भाग लेंगी, जिसमें Paytm, Flipkart, Access training centre, Scindia micro private limited, NIIT, RDAD आदि कंपनियों का भाग लेने के लिए सूचित किया गया। इस रोजगार मेले में केवल वही युवा भाग ले सकते हैं जिन्होंने एनसीएस के पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन किया है।
एस तीन नौ दो जानलेवा तो नहीं, लेकिन घातक, आईसीएमआर ने दिए बचाव के ये सुझाव। दिल्ली एनसीआर के साथ साथ देश के कई हिस्सों में लोग मौसम में बदलाव के साथ बुखार, खांसी और जुकाम के चपेट में आ रहे हैं। कई कई दिनों तक लोग खांसी से परेशान रह रहे हैं। इन्फ्लुएंजा ए का एच तीन नौ दो वायरस का फैलना इसकी सबसे बड़ी वजह है। बता दें कि यह वायरस जानलेवा तो नहीं है, लेकिन इसे काफी घातक बताया जा रहा है। लोग इसे लेकर काफी परेशान देखे जा रहे हैं, क्योंकि इसका असर भी कई दिनों तक देखने को मिल रहा है। आईसीएमआर द्वारा इस स्थिति को देखते हुए संज्ञान लिया गया है। आईसीएमआर के अनुसार इस वायरस के संक्रमण में तेजी पंद्रह दिसंबर के बाद से आई है। दो से तीन सप्ताह तक रहने वाला यह वायरस कोरोना वायरस के लक्षणों की तरह ही है। आईसीएमआर द्वारा मास्क लगाने, हाथों की सफाई, बुखार होने पर पैरासीटामोल और पानी का सेवन करते रहने के सुझाव दिए गए हैं। सीआरपीएफ शहीद जवान संजय कुमार सिंह को गार्ड ऑफ ऑनर देकर दी अंतिम विदाई। ड्यूटी के दौरान श्रीनगर में सीआरपीएफ के जवान संजय कुमार की हुई मौत के बाद शहीद के पार्थिव शरीर को उनके पैतृक गांव bihar के vaishali महनार के वार्ड संख्या 16 के टांडा चौरी लाया गया, जहां उनका पार्थिव शरीर पहुंचने पर पूरा माहौल गमगीन हो गया। बता दें कि शहीद जवान संजय कुमार की पार्थिव शरीर को स्थानीय गंगा नदी किनारे पत्थर घाट पर सम्मान के साथ विधिवत अंतिम संस्कार किया गया। इस दौरान उनके पार्थिव शरीर के साथ सीआरपीएफ के assistant commandant Dhruv Kumar Chaudhary, sub inspector Anil Kumar Singh सहित एक दर्जन से अधिक जवान मौजूद रहे। मालूम हो कि अंतिम संस्कार देने से पहले उनके पार्थिव शरीर को सलामी दी गई। वहीं उन्हें अंतिम विदाई देने के दौरान सीआरपीएफ के जवानों के द्वारा भारत माता की जय, संजय कुमार अमर रहे के नारे भी लगाए गए। bihar में अलग अलग रंग दिखा रहा मौसम। मार्च महीना शुरू होते ही bihar में मौसम अपना अलग अलग रंग दिखा रहा है। बता दें कि राज्य के दक्षिणी हिस्सों में तापमान में बढ़ोतरी से तेज गर्मी का एहसास होने लगा है, तो वहीं उत्तरी भागों के कुछ जिलों में तापमान में गिरावट आई है। राज्य में फिलहाल बारिश को लेकर कोई अलर्ट नहीं दिया गया है। वहीं होली के दौरान प्रदेश में मौसम साफ और सामान्य रहने के आसार है। तेज धूप की वजह से लोगों को दोपहर में गर्मी का एहसास हो रहा है, तो वहीं रात और सुबह में लोगों को थोड़ी ठंड की भी एहसास हो रही है। मौसम विभाग के मुताबिक होली पर राज्य भर में मौसम सामान्य रहने की संभावना है। वहीं अगले पांच दिनों के भीतर पछुआ हवा की गति में थोड़ी बढ़ोतरी हो सकती है। हालांकि इससे मौसम में कुछ बदलाव नहीं होगा। नैनो यूरिया के साथ अब नैनो डीएपी को भी भारत सरकार ने दी मंजूरी। नैनो यूरिया के बाद अब भारत सरकार द्वारा नैनो डीएपी को भी मंजूरी दे दी गई है। इस किसानों के लिए यह एक अच्छी खबर है। दरअसल इस बात की जानकारी केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया द्वारा दी गई है। उनके द्वारा कहा गया है कि इस उपलब्धि से प्रधानमंत्री मोदी के आत्मनिर्भर भारत के विजन के तहत किसानों को लाभ मिलेगा। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया द्वारा उनके ट्वीट में कहा गया है कि उर्वरक में आत्मनिर्भरता को एक और बड़ी उपलब्धि है। भारत सरकार ने नैनो यूरिया के बाद नैनो डीएपी को भी मंजूरी दे दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन आत्मनिर्भर भारत के तहत यह सफलता किसानों को अधिक लाभ देगा। साथ ही साथ उन्होंने यह भी बताया है कि एक बैग डीएपी से भी एक बोतल डीएपी के रूप में मिलेगा।
तमिलनाडु मामले में केंद्र की खामोशी पर तेजस्वी यादव ने उठाया सवाल। बीते दिन बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा तमिलनाडु मामले को लेकर केंद्र की खामोशी पर सवाल उठाया गया। उन्होंने कहा कि उन्होंने सदन में जो कुछ भी बोला था वह तमिलनाडु सरकार की ओर से दी गई सूचना के आधार पर था, लेकिन अगर सच में तमिलनाडु में बिहारियों पर किसी प्रकार की हिंसा हुई है तो अब तक केंद्र सरकार खामोश क्यों है? अब तक केंद्र सरकार ने इस मामले पर संज्ञान क्यों नहीं लिया? उन्होंने कहा कि अगर दो राज्यों में विवाद उत्पन्न होता है तो गृह मंत्रालय को इसकी चिंता करनी चाहिए, लेकिन मोदी सरकार ने इस मामले पर अब तक कोई भी संज्ञान नहीं लिया है। तेजस्वी यादव ने कहा कि बिहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने भी तमिलनाडु भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष से बात की है। उन्होंने भी यह बताया है कि तमिलनाडु में बिहारियों पर किसी तरह की कोई हिंसा की घटना घटित नहीं हुई है, फिर भी बिहार की तरफ से चार सदस्यीय टीम तमिलनाडु इस मामले की जांच करने को लेकर पहुंची हुई है। सुशील मोदी ने जदयू पर कसा तंज। बीते दिन पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सदस्य सुशील कुमार मोदी के द्वारा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जदयू पर तंज कसा गया। उन्होंने कहा कि जब बिहार, झारखंड, तमिलनाडु, महाराष्ट्र और जम्मू कश्मीर में भाजपा विरोधी पहले से एकजुट है तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार किस विपक्ष की एकजुटता को जोड़ने की बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जो विपक्षी दल एक साथ नहीं है उन विपक्षी दलों को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक साथ एक मंच पर कैसे लेकर आएंगे। ममता बनर्जी भी साफ कर चुकी हैं कि वह लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस किसी भी पार्टी के साथ मिलकर नहीं लड़ने वाली है। तो अब नीतीश कुमार ममता बनर्जी को कैसे मना पाएंगे? क्या नीतीश कुमार तेलंगाना में केसीआर तथा दिल्ली, पंजाब, हिमाचल में केजरीवाल और कांग्रेस को एक साथ लाने में सफल हो पाएंगे? नागालैंड चुनाव में नीतीश कुमार की पार्टी ने मुश्किल से एक सीट जीता है। उन्होंने कहा कि अब बिहार और राष्ट्रीय राजनीति में नीतीश कुमार के करने के लिए कुछ नहीं बचा है। भाकपा इस दिन से निकालेगी केंद्र सरकार के विरुद्ध पदयात्रा। बीते दिन भाकपा पार्टी के सचिव राम नरेश पांडे के द्वारा जनशक्ति भवन में प्रमोद प्रभाकर और ओम प्रकाश क्रांति की अध्यक्षता में आयोजित की गई बिहार राज्य परिषद की बैठक में यह जानकारी दी गई है कि भाकपा की ओर से केंद्र सरकार के खिलाफ जन आंदोलन को तेज करने के लिए राज्य में 10 मार्च से गांव-गांव पदयात्रा निकाली जाएगी। बता दें कि यह पदयात्रा 20 मार्च तक जारी रहेगी। इसके बाद 21 से 25 मार्च तक सभी जिलों में भाकपा की ओर से जीप जत्था निकाला जाएगा और फिर 27 से 29 मार्च तक जिला मुख्यालयों पर जन सत्याग्रह अभियान चलाया जाएगा। बता दें कि दी गई जानकारी के अनुसार इस पदयात्रा अभियान का नारा भाजपा हटाओ देश बचाओ रखा जाएगा। राष्ट्रीय सचिव पूर्व सांसद नागेंद्र नाथ ओझा के द्वारा बैठक को संबोधित करते हुए कहा गया कि मोदी सरकार लोकतंत्र का गला घोट रही है और रोजी रोजगार के अवसर पर तेजी से कटौती कर रही है। इसी के विरुद्ध भाकपा के द्वारा गांव-गांव तक पदयात्रा निकाली जाएगी। तमिलनाडु मामले को लेकर शाहनवाज हुसैन ने दी अपनी प्रतिक्रिया। तमिलनाडु में बिहारी मजदूरों पर हो रहे हिंसा मामले को लेकर बीते दिन बिहार के कटिहार में बीजेपी नेता शाहनवाज हुसैन के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया देते हुए बिहार सरकार पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि बिहार के मजदूरों पर हो रहे हमले को लेकर सिर्फ आलोचना और जांच से काम नहीं चलेगा। यहाँ की सरकार को बिहार में रोजगार देना चाहिए ताकि लोग दूसरे राज्य में जाकर रोजगार का अवसर न ढूंढे। उन्होंने कहा कि बिहार के मजदूरों का बिहार छोड़कर जाने के पीछे का कारण बस यही है कि यहाँ उद्योग नहीं है, जिस वजह से उन्हें अपने परिवार और घर को छोड़कर दूसरे राज्यों में रोजगार के लिए भटकना पड़ता है।
पदयात्रा में प्रशांत किशोर को पार्टी बनाने के लिए लोगों ने दी राय। बीते दिन राजनीतिक रणनीतिकार प्रशांत किशोर अपने जनसुराज पदयात्रा के दौरान siwan पहुंचे, जहां डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्टेडियम में जनसुराज का अधिवेशन हुआ। बता दें कि इस अधिवेशन में लोगों से पार्टी बनाने के मुद्दे पर वोटिंग कराई गई, जिसमें कुल मत तीन हजार चार सौ अट्ठासी पड़े। इन तीन हजार चार सौ अट्ठासी मत में से तीन हजार तीन सौ चौदह मत ऐसे थे जो प्रशांत किशोर के जनसुराज पार्टी बनाने के पक्ष में थे, तो वहीं एक सौ चौहत्तर लोग ऐसे थे जिन्होंने पार्टी नहीं बनाने के लिए मतदान किया था। वहीं तीन हजार चार सौ अट्ठासी लोगों से पूछा गया कि पार्टी बनाने के बाद दो हजार चौबीस में लोकसभा चुनाव लड़ना चाहिए या नहीं, तो इनमें से तीन हजार एक सौ चौवालीस लोगों ने लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए हामी भरी, तो वहीं तीन सौ चौवालीस लोगों ने इसके खिलाफ वोट किया। महिला प्रीमियर लीग में दिल्ली ने आरसीबी को साठ रनों से दी मात। बीते दिन महिला प्रीमियर लीग के दूसरे मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स ने रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को साठ रनों से मात दी। बता दें कि दोनों टीमों के बीच यह मैच मुंबई के ब्रेबॉर्न स्टेडियम में खेला गया। पहले बल्लेबाजी करने उतरी दिल्ली की टीम ने कप्तान लैनिंग और शेफाली वर्मा के धमाकेदार बल्लेबाजी के बदौलत आरसीबी को दो सौ चौबीस रनों का टारगेट दिया। वहीं लक्ष्य का पीछा करने आरसीबी की टीम एक सौ तिरसठ रनों पर ही सिमट कर रह गई और साठ रनों से मुकाबला हार गई। वहीं गेंदबाजी में टोरा नोरिस ने शानदार बॉलिंग करते हुए पांच विकेट अपने नाम किए। वहीं अगर आज की बात करें तो आज का मैच मुंबई इंडियंस और रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के बीच खेला जाएगा। भारत के इतिहास में आज की तारीख है बेहद खास। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर उन्नीस सौ पंद्रह में पहली बार शांति निकेतन में मिले। रघुनाथ राव ने सत्रह सौ पचहत्तर में पहले एंग्लो मराठा युद्ध को समाप्त करने को लेकर अंग्रेजों के साथ सूरत की संधि पर हस्ताक्षर किया। भारत से ब्रिटिश सैनिकों को हटाए जाने का विरोध में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल ने उन्नीस सौ सैंतालीस में घोषणा की। बॉम्बे से इकोनॉमिक टाइम्स का उन्नीस सौ सैंतालीस में संपादन शुरू हुआ था। भारत का पहला वित्तीय डेली समाचार पत्र the Economic Times Times of India समूह द्वारा उन्नीस सौ इकसठ में बॉम्बे में लॉन्च हुआ। भारत ने सन उन्नीस सौ नब्बे में Indira Gandhi gold cup hockey tournament का खिताब जीता। महान पत्रकार अरुण तम्हांकर का उन्नीस सौ पंचानवे में निधन हुआ। मुगल साम्राज्य का शासक बाबर के बेटे हुमायूं का पंद्रह सौ आठ में अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में जन्म हुआ। दक्षिण भारत में हिंदी के प्रचार आंदोलन के संगठक मोटूरी सत्यनारायण का उन्नीस सौ पंचानवे में निधन हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे आरबीआई के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे आरबीआई के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि दावा किया जा रहा है कि आरबीआई का दो सौ टन सोना विदेश भेजा गया और दो सौ अड़सठ टन सोना गिरवी रखा गया है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह दावा फर्जी है। आरबीआई ने इन खबरों को तथ्यात्मक रूप से गलत बताया है। चैट जीपीटी से चलने वाले इस तरह जांच के बाद एप्पल ने दी मंजूरी। एप्पल ने कथित तौर पर अपने डेवलपर से कंटेंट मॉडरेशन आश्वासन के बाद एआई चैट बॉट संचालित ऐप को मंजूरी दे दी है, क्योंकि चैट जीपीटी के बोनकर्स और यहां के कुछ उपयोगकर्ताओं के लिए अनुचित कंटेंट जनरेट करने के बारे में चिंताएं बढ़ रही है। बता दें कि द वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट के अनुसार एप्पल ने अपने डेवलपर के आश्वासन के बाद ब्लूमेल नामक ऐप को मंजूरी दे दी है। मालूम हो कि इस ऐप में कंटेंट मॉडरेशन टूल है। एप्पल ने छानबीन की कि क्या सॉफ्टवेयर में एक फीचर जो एआई संचालित भाषा उपकरणों का उपयोग करती है बच्चों के लिए अनुचित कंटेंट उत्पन्न कर सकती है। ऐप्स निर्माता बिल्कस इंक के सह संस्थापक बेन वोलाच के अनुसार उन्होंने एप्पल को बताया कि इसके अपडेट में कंटेंट मॉडरेशन शामिल है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है नुन्नू गोलू कुमार, पंकज कुमार दास, योगेंद्र रजक, मोहम्मद नौशदाजा, राम नबी मांझी, श्वेता रॉय, अनिल कुमार, अतीक खान, रविशंकर, सदुल्ला पलवी, मोहम्मद सकीर हुसैन, महमूद अंसारी, मृत्युंजय कुमार। सवाल पूछने से पहले एक खास बात, अगर आप होली त्योहार के अवसर पर कोई खास व्यंजन या पकवान जैसे ठंडाई, दही बड़ा, गुजिया आदि बनाना या सीखना चाहते हैं तो Ghar ka Zaika YouTube channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, होली के त्योहार में आपका सबसे पसंदीदा व्यंजन कौन सा है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें bihar news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।